हेलो पैंक्स, विल्कम बैक टो मेरे शैनल ट्रेवलर्स लेंस, मैं अभी तावांग में हूँ, जोगी आरुनचल परदिश का एक बहुत खुप सुरेट टाउन है तावांग मॉनस्ट्री इंडिया का लाज़ेस्ट और वर्ल्ड का सेकंड लाज़ेस्ट बुधिस्ट मॉनस्ट्री है आज का ये वीडियो मेरे अरुनचल सीरीस का सिक्स्थ वीडियो है आज के वीडियो में मैं तावांग के इसी most important landmark तावांग monastery का एक detail tour करवाऊंगी और उसके साथ बहुत सारा information शेयर करऊंगी साथ लिटल स्पाने के लिए वीडियो को एन तक जरूर देखिएगा और अगर आपने मेरा previous वीडियो अब तक नहीं देखा है तो आज के वीडियो को देख लिने के बाद वो वीडियो जरूर देख लीजेगा बहुत सारा information आपको मिल जाएगा मैं हर वीक मेरे चैनल पर एक informative ट्रैवल वीडियो अपलोट करती हूँ तो अगर आपका ट्रैवल कांटेंट में इंट्रेस्ट है मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा तावां के में टाउन एरिया से तावां मोनस्ट्री का डिस्टेंस है लगभग देर किलोमेटर हम इंटर कर रहे हैं मौनस्ट्री के में गेट से हूँ में गेट से इंटर करते ही यहाँ पर यह पार्किंग एरिया है और यहाँ पर एक कैफे है यह आप सीधा मौनस्ट्री के तरप चलिए आएंगे यहाँ पे गारी का पार्किंग चार्च है पचास रुपए यह जो रस्ता है ना यह सीधा चला गया है उपर जो एंड गेट है मतलब पीछे का गेट है वाप है हम यहाँ पे मौनस्ट्री के फ्रंट गेट के सामने नहीं उतर रहे हैं हम लोग इस रास्ते से सीधे मौनस्ट्री के पीछे वाले गेट की तरफ जा रहे हैं वहाँ से एंट्री करेंगे वीजन मैं कुछ देर बाद आपको बताऊंगी लगबग 10,000 फीट की हाइट में बसा ये तीन मंजिला मौनस्ट्री का जो कमपाउंड है वो चारो तरफ से एक 925 फीट लंबी दीवार से खिरा हुआ है अगर आप अरुनचल प्रदिश के तावांग सरकिट का ट्रीप प्लान कर रहे हैं तो मेरे अरुनचल सीरीज के वीडियो ज़रूर देखिएगा बहुत सारा इंफॉर्मेशन शेयर किया है अरुनचल ट्रीप के सारे वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और आज के वीडियो के इन में भी है दू चेक दोस आउट आपके ट्रीप प्लानिंग में डिफिनिट्प्ली हिल्फुल होगा हम पहुच के हैं पीछे वाले गेट पे चलिए इंटर करते हैं इसी मॉनस्ट्री के नाम के उपर रखा गया है तावांग टाउन का नाम इसकी स्थापना 1681 में मेराक लामा लोद्रे ग्याथसो जी ने की थी जो की फिफ्ट दलाई लामा के शिश्य थे तावांग मॉनस्ट्री को टिबेटन लैंगवेज में बोला जाता है गादेन नाम गया लाथ से जिसका मतलब है The Divine Paradise of Complete Victory चारो तरफ खुबसूरत पहारों से घिरा हुआ ये मॉनस्ट्री लगभग 400 साल पुराना है सामने हैं इस मॉनस्ट्री का में प्रेयर हॉल चलिए अंदर जाके दिखते हैं यहाँ पर आपको शूस खोल के फिर अंदर जाना होगा गौतम बुद की ये स्टैचु अट्री का में प्रेयर है 28 वी टूची है हम अभी इस प्रेयर हॉल के फिर्स फोर पे जा रहा है इस प्रेयर हॉल के वाल्स को काफी अच्छे से डेकॉरेट किया गया है चारो तरफ आपको गौतम बुद की लाइफ, उनके टीचिंग्स और बुद्धिस्म में जो देव देवी है उनकी उपर काफी सारे पेंटिंग्स देखने को मिलेंगे यहां पर हाउज आफ बाटर लेंप आफरिंग्स है यहां पर जाकर आप दिया जडा सकते है बटर का जो दिया होता है वह आप जडा सकते हैं तो हम लोग अभी यहां पर जा रहे हैं यहां टेरेस पर यह जो रूम है इसके अंदर जाके आप लैंप्स चला सकते है पर आप जड़ा को बाटर जाप बाटर जापों में पर जापकर देंग्स चार्प्स चला सकते हैं इस टेरस से हमको एक बहुत ही खुबसूरत नजारा देखने को मिला नीचे जो ये येलो बिल्डिंग्स अब देख रहे हो ना ये सारे बॉइज होस्टेल है जो लोग यहाँ पर पढ़ते हैं यहाँ पर रहते हैं उनका होस्टेल है यहाँ पर इस मॉनस्ट्रे के कंपाउंड के अंदर टोटल 65 रेसिदेंशल बिल्डिंग्स है इस मॉनस्ट्रे के अंदर एक म्यूजियम है यह म्यूजियम ही सोलिनेस 14 दरायलामा ने 8 नविमबर 2009 को इनाउगरेट किया था म्यूजियम में एक जन का टिकेट प्रैस है 20 रुपे इस म्यूजियम के अंदर आपको बहुत सारे हिस्टोरिकल आटिफेक्ट्स पास्ट में जो दिग्निटरीज यहाँ पर विजिट किये थे उनकी पिक्चर्स बहुत सारे रिलिजियस आटिफेक्ट्स यह सब दिक्ट्स देखने को मिलेंगे यह बुद्ध स्टैचू 10th century AD में बनाए गया था यह एक हाती का दाथ है जो 7th century AD में मिट्टी के नीचे से मिला था यह बहुत पहले के एक आर्मी कमांडर जिनका नाम था खेर गयात्सो उनका स्कल है यह फूट्प्रेंट एक सिनियर मौंग का है जिनोंने तावंग मौनस्ट्री को रेनोवेट किया था म्यूजियम के फर्स्ट लोर पे चलते हैं अभी वहापे भी कुछ चीज़े हैं देखने के लिए यह एक मंडाला है संस्कृट में जिसका मीनिंग है सर्कल यह सर्कल एक बुद्धिस यूनिवर्स को रिप्रेजेंट करता है और मेंली मेडिटेशन पर्पेस के लिए यूज होता है मंडाला के बारे मेडिटेल में जानने के लिए आप यह पढ़ सकते हैं इसका साइज देखे हैं यह 18th सेंचुरी के कॉपर के टिल्स है जो मॉंक्स को बटर टी सर्फ करने के लिए यूज होता था ऐसे ही बहुत साड़ी इंटरेस्टिंग आर्टिफेक्ट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे सब कुछ तो इस वीडियो में दिखाना पॉसिबल नहीं होता इसलिए आप यहाँ पर आईए और एक्स्प्लूर कीजिए आप चाहे तो यहाँ से कुछ बुद्धिस्ट, हिस्टोरिकल और रिलिजियस बुग्स भी खरीच सकते हैं आपके कन्विनियंस के लिए वता दू कि यहाँ पर जो में प्रेयर हौल है उसके लेट साइट पर टॉलेट्स अवेलेवल है इस मॉनस्ट्री में जो बच्चे रहते हैं उनके एडुकेशन के लिए यहाँ पर यह स्कूल है यह मॉनस्ट्री इतना बड़ा है कि मुझे लग रहा है कि इसके अंदर एक पूरा टाउन बसा है चारो तरफ इतने सुंदर बिल्डिंग्स देखके और इन खुबसूरत गलियों में घुमते हुए मुझे मैसूस हुआ कि यहाँ पर एक ओल्ड वर्ल्ड चार्म है अभी मैं आपको बताती हूँ कि क्यों हम इस मॉनस्ट्री के फ्रंट गेट के सामने नहीं उतर के पीछे वाले गेट पे चले गए और वहां से इंटर किया एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ अगर इस मॉनस्ट्री का जो मतलब एंट्री गेट है वहाँ पर उतरेंगे तो आपको यहां से मतलब बहुत चड़ाई चड़के ऐसे चरके आपको उपर जो में मॉनस्ट्री है और जो म्यूजियम है वहाँ पर जाना होगा तो आप क्या कीजिएगा तो अब क्या कीजेगा आपप जो ड्राइवर है उनको बोलीएगा कि आपको जो पीछे वाले गेट है वहाँ पे उतारने को तो वहाँ पे अगर पार्किंग मिल जाता है अच्छा है अगर ने भी मिलता है पार्किंग तो आपको वहाँ पे ड्रॉप करके फिर वो नीचे पार्किंग पे चले जाए तो क्या होगा ना तो एक दम आप गारी में ही चलके पुड़ा आ जाएंगे उपर फिर वहाँ से आप नीचे चलते हुए आएंगे तो आपको उतना मतलब ब्रीधिंग का इशुज नहीं होगा इस लाइब्रेरी में कुछ बहुत ही पूराने वैलुएवल स्क्रिप्टर्स रखे हुए है मौनस्ट्री से बहार निकल के हम पार्किंग एरिया के पास आ गया है जहाँ पे हमारी गारी खड़ी है हमने और भी कई मौनस्ट्री पहले विजिट किया है लेकिन इस मौनस्ट्री विजिट का एक्स्पिरियंस कुछ अलग ही था बहुत अच्छा लगा हम सबको तो कैसा लगा आप लोगों का आज का यह वीडियो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अब नचल पर दो इस सीरीज के मेरे जो वीडियो से वो देखते रहिएगा मिलते हैं बहुत ही जल्दी मेरे नेक्स्ट वीडियो में तब तक मैं चैनल के साथ बने रहिएगा बाइ बाइ फ्रेंट्स बी हैपी एंड टेक कियर